Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम जाने वाले हैं हिमाचल के खूबसूरत पहाड़ों को एक्सप्लोर करने Triund Trek पे।
मुझे बिल्कुल भी अपने हाथ फील नहीं हो रहे हैं।
तो ट्रैक का difficulty level easy to moderate के बीच में वेरी करता है और अगर आप पहली बार ट्रैक पे जा रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है बिगिनर्स के लिए।
परफेक्ट, इससे इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता इस टाइम पे।
ट्रैक के स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुंचने के लिए आपको कैब लेनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ का रास्ता बहुत ही ट्रिकी है, इसलिए यहाँ पे मोपेड वगैरह नहीं जा सकती। एक छोटी ऑल्टो टाइप कार ही जाती है यहाँ पे। तो ये ले जाएगी आपको भागसूनाग टेम्पल, जहाँ से आपका ट्रैक स्टार्ट। यहाँ पे एक दो छोटे कैफेज भी हैं, तो बेटर ये होगा कि आप अच्छे से खा पी लें, पानी वानी ले लें और वॉशरूम भी यूज़ कर लें, क्योंकि नेक्स्ट स्टॉप जो आएगा वो करीब करीब चार पाँच किलोमीटर बाद होगा।
गाइस, तो हमारा पराठा आ चुका है।
And our tea is also here. बहुत ज़ोरों की भूख लग रही है मुझे, सो let's dig in.
ये चटनी आप देख रहे हो, ये बनी है पीनट बटर और एक फ्लावर, रेड फ्लावर होता है, उसको बोलते हैं रोडोडेंड्रन। रोडोडेंड्रन, मैं उसकी फ़ोटो शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। इसका टेस्ट ना काफ़ी अच्छा है, काफ़ी उन्होंने पीनट और रोडोडेंड्रन को पीस के उसका पेस्ट बना के इस चटनी को बनाया है और ये मैं खा रही हूँ इसको आलू के पराठे से। ये
इसकी जूस बनाती है, देख लो,
काफ़ी बढ़िया लगती है आलू पराठे से।
हाँ, देख लो पहले जूस
हम्म कैसे बनता है ये?
ये ग्राइंड करके
उसको जूस को, खाली पत्तों को,
पत्ते को दूध में रख लो,
तो वो ऐसे लिक्विड बन जाता है या उसमें पानी डालना पड़ता है?
पानी थोड़ा डालेगा तो शुगर डालना पड़ेगा।
अच्छा, शुगर और पानी।
शुगर पानी और थोड़ा सा
अच्छा अच्छा, तो ये यहाँ का लोकल है।
लोकल बहुत।
अच्छा अच्छा। गाइस, हमारा सफ़र अब शुरू हो रहा है। आप ये रास्ता देख रहे हैं आगे, ये जा रहा है Triund तक। अभी तक तो चढ़ाई उतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन I think यहाँ से हमारा डिफ़िकल्टी लेवल थोड़ा सा बढ़ने वाला है। हमारा एस्टिमेटेड रीचिंग टाइम जो है वहाँ पे वो होगा करीब करीब चार घंटे बाद। तो हम एस्टिमेट कर रहे हैं कि हम दो ढाई बजे तक वहाँ पहुँच जाएंगे इंशाल्लाह। गाइस, पैर थोड़ा संभाल संभाल के रखो क्योंकि कुछ पत्थर बहुत ही शार्प हैं और थोड़े थोड़े ये चिकने हो गए हैं तो ये फिसल रहे हैं। हमारा लगभग एक किलोमीटर पूरा हुआ है। There is still a long way to go, लेकिन रास्ता बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही हसीन है और आगे चल के जो व्यू पॉइंट है उसका व्यू तो मैं वर्ड्स में एक्सप्लेन कर ही नहीं सकती हूँ, वो आपको देखना ही पड़ेगा। बने रहिए दोस्तों।
मैं आपको ऐसा व्यू दिखाने वाली हूँ जो आपने कभी भी नहीं देखा होगा शायद। इतना हसीन नज़ारा इतने ऊंचे पहाड़ से, इनक्रेडिबल।
तो दोस्तों आपकी क्या ओपिनियन है इस हसीन नज़ारे के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, इससे मुझे और मोटिवेशन मिलेगी आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस शेयर करने की।
गाइस ये देखिए, ये एरो बने हैं यहाँ पे पत्थरों पे जो आपको गाइड करेंगे जो एक्चुअल ट्रेल है उसकी तरफ, क्योंकि यहाँ से काफ़ी रास्ते कटते हैं, राइट लेफ्ट इधर उधर। एक मैप्स की ऐप भी होती है which is which is called maps dot me, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हो अपने फ़ोन में, क्योंकि नेटवर्क तो आएगा नहीं, लेकिन वो ऑफलाइन भी चलती है। तो आप वो ऐप डाउनलोड कर लो एंड वो लेके आप जाओ तो वो आपको पूरा एग्जैक्ट ट्रेल बताएगी। लेकिन मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप थोड़ा अवेयर रहें, कॉशियस रहें, अपना अटेंशन और कंसंट्रेशन रास्ते पे रखें। और एक बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि कभी-कभी ना यहाँ पे एक आध लेपर्ड वगैरह आ जाते हैं, लेकिन अगर आप कॉन्स्टेंटली बात करते रहेंगे तो वो आपके करीब नहीं आएंगे, क्योंकि उन्हें ह्यूमन एक्टिविटी डिटेक्ट हो जाती है। अगर आप अकेले हैं तो आप गाने बजा सकते हैं, तो उन्हें इससे ये पता चलता है कि हाँ भाई यहाँ खतरा है, तो वो आपके नज़दीक नहीं आएंगे। बेसिकली आपको शोर मचाते रहना है।
गाइज ऐसे बहुत सारे स्टीप टर्न्स आएंगे जिसमें देखो आपको आगे कुछ भी नहीं दिखेगा, लेकिन इस पर डरना मत, धीरे धीरे चलना and you will get through.
तो हम फाइनली हाफ वे पहुंच गए हैं guys, and this is the magic view point. It is the oldest tea shop. देख रहे हो नाइनटीन एटी फोर में बनी थी ये, और यहाँ से जो नज़ारा है वो स्पेक्टेक्यूलर है, लाइक लिटरली स्पेक्टेक्यूलर। और इतनी ठंड हो रही है यहाँ, मैं इस समय बात कर रही हूँ तो मेरे हाथ एकदम काँप रहे हैं, बहुत ज़्यादा काँप रहे हैं, और इतना ठंडा हो रहा है यहाँ का माहौल, और सिर्फ बादल ही बादल छाए हुए हैं पूरे में, पूरे पूरे में बादल छाए हुए हैं, मतलब हम लिटरली बादलों में खड़े हैं। इससे इससे बेटर इससे बेटर व्यू और इतना अच्छा एक्सपीरियंस मुझे पहली बार हुआ है।
और अभी ये जो चाय शॉप है वहाँ पे हमने चाय और मैगी ऑर्डर करी है। तो अब हम यहाँ पे बैठ के इन बादलों के बीच बढ़िया सी गरम गरम चाय पियेंगे और मैगी खाएंगे।
तो दोस्तों मैगी आ चुकी है और हमारी चाय भी आ चुकी है। तो अब हम बस ये व्यू एंजॉय करेंगे, मैगी खाएंगे और बढ़िया सी एक गरम चाय पियेंगे। आपको आवाज आ रही होगी कि बारिश की स्पीड और बढ़ गई है। तो मतलब ये पूरी सेटिंग जो है ना, ये परफेक्ट है, लिटरली परफेक्ट। इससे इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता इस टाइम पे।
बढ़िया ब्रेड ऑमलेट भी आ गया है। माहौल बहुत सही है, चारों तरफ बादल ही बादल हैं, बादलों के बीच में बैठे हुए हूँ मैं इस टाइम, और मैं ये बढ़िया सी चाय पी रही हूँ और अब मैं ये ब्रेड ऑमलेट खाऊंगी। मज़ा आ गया, मतलब this is the best best feeling. Bread omelette भी बहुत बढ़िया, इतना गर्म है और इतना सॉफ्ट और फ्लफी ऑमलेट बनाया है ना। वैसे आप यहाँ आओ तो मैगी ज़रूर खाना, इनकी मसाला मैगी, इनकी ब्लैक टी और ये बढ़िया सा ब्रेड ऑमलेट, मज़ा आ जाएगा।
जैसे जैसे ऑल्टीट्यूड बढ़ता जाएगा, आप और ऊपर जाते जाएंगे, वैसे वैसे टेम्परेचर ड्रॉप होता जाएगा। तो make sure that you are dressed in layers, ताकि ये डिफरेंट वेदर कंडीशंस को आप एडजस्ट कर सकें।
गाइज ये ट्रेल दिख रही है, इसी ट्रेल से हम आए थे। और वो देखिए वहाँ पे एग्जैक्टली जहाँ मैंने उंगली रखी है वहाँ आपको लोग दिख रहे होंगे अभी आते हुए। मेरे हाथ देखो पूरे रेड कलर के हो रहे हैं, सुन हो गए एकदम। इतनी ज़्यादा ठंडी है यहाँ, एकदम से टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो गया है। और वो दिख रहा है हमें धर्मकोट, कितना हसीन नज़ारा है ये, सुभान अल्लाह। और ये रहे स्नो लाइन माउंटेन्स।
तो गाइज हम फाइनली ट्रैक करके Triund हिल टॉप पॉइंट तक पहुंच चुके हैं। और अगर मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो it was a mix of difficult and easy. काफ़ी काफ़ी एडवेंचरस, काफ़ी थ्रिलिंग और काफ़ी डरावना था हमारा पूरा सफ़र। और अगर मैं आपको ट्रैक के बारे में बताऊं तो ये टोटल साढ़े चार घंटे का ट्रैक था, जिसमें हमने करीब करीब एक लंबा ब्रेक लिया था आधे घंटे का, और उसके बाद बीच बीच में हमने दस से पंद्रह मिनट के ब्रेक्स लिए थे। तो अगर मैं आपको रास्ता बताऊं ना तो रास्ता कैसा है कि बहुत बड़े, कहीं कहीं बहुत स्ट्रेट इंक्लिनेशंस हैं और उसके बाद सीधी ट्रेल आ जाती है। तो ये जो पूरा माउंटेन ट्रेल है वो पूरा रास्ता ऐसे ही है, कहीं कहीं आपको बहुत लंबे इंक्लिनेशंस चढ़ने पड़ेंगे और कहीं कहीं आपको एकदम स्ट्रेट पाथ पे वॉक करना पड़ेगा। और जब हमने स्टार्ट किया था तो, और वॉकिंग ऐसी है कि राइट साइड पूरी खाई होती है और एक साइड पे माउंटेन, तो आपको अपने स्टेप्स बहुत ध्यान से लेने हैं और बहुत ही इजी, बहुत ही ध्यान लगा के अपना पूरा रास्ता मैनूवर करना है। मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पे किसी के साथ ही आएँ, क्योंकि अकेले आना is not what I would recommend, क्योंकि पहाड़ हैं, रिस्क बहुत ज़्यादा है। स्पेशली आप लड़की हो तो आप डेफिनेटली किसी के साथ ही आओ यहाँ पे, क्योंकि पूरा रास्ता आपको सुनसान मिलेगा, गिन के दो तीन लोग मिलेंगे आपको आने वाले, लेकिन रास्ता बहुत ही ब्यूटीफुल है और आप क्लाउड्स के बीच में से चल के जाना है। लकीली आज हम जब निकले थे तो मौसम बहुत ही अच्छा था और बिल्कुल भी धूप नहीं हो रही थी। और धीरे धीरे जैसे जैसे हम ऊपर आते गए वैसे वैसे बारिश होती रही, ड्रिजलिंग हो रही थी थोड़ी थोड़ी, लेकिन जैसे जैसे हम और ऊपर आते रहे वैसे वैसे बारिश की स्पीड बढ़ गई। बट लकीली हमने प्लास्टिक के रेनकोट्स ले लिए थे नीचे ही, तो उसने हमारी बहुत हेल्प कर दी। लेकिन जब हम एकदम like we were just close about one one kilometre Triund hill top से, तब बारिश की स्पीड बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और हमारे शूज़ गीले हो गए, हमारे सॉक्स भी गीले हो गए और हमारी पैंट भी गीली हो गई। गाइस बारिश और तेज़ी से बढ़ चुकी है, और लेकिन अभी लकीली बादल थोड़े हट गए हैं एंड हमें व्यू दिख रहा है अब। तो मैं अभी थोड़ी देर में आपको व्यू दिखाऊंगी। यहाँ पे छोटा सा एक हट टाइप बनी है, कैफ़े जैसा। यहाँ पे आपको गर्मा गर्म दाल चावल और राजमा चावल मिलेंगे, टी और स्नैक्स भी मिल जाएंगे। तो मैं अभी वहीं बैठी हूँ और उन्होंने मुझे ये कंबल भी दिया है, which is keeping me very warm. Guys, यहाँ बहुत सर्दी हो रही है, मुझे बिल्कुल भी अपने हाथ फील नहीं हो रहे हैं और ये व्यू देख के तो मेरे होश उड़ गए हैं, लाइक लिटरली मेरे होश उड़ चुके हैं। इतना खूबसूरत नज़ारा, मतलब मैंने आज तक अपनी लाइफ में इतना प्रिटी नज़ारा नहीं देखा है। गाइस, अगर आपसे सर्दी बर्दाश्त नहीं होती है तो आप बहुत सारे गर्म कपड़े लेके आना अपने साथ, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर ऐसा ड्रॉप हो गया है कि मुझे मेरे हाथ नहीं फील हो रहे हैं। मैं इस टाइम कैमरा पकड़ी हुई हूँ और मैं जानती हूँ कि मैं कैसे पकड़ी हूँ, because I can't even feel the handle of the tripod in my hand. और मेरा चेहरा भी पूरा ठंडा पड़ रहा है। गाइज, अगर आप वीडियो में यहाँ तक बने हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मैंने बहुत मेहनत से ये व्लॉग बनाया है, तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है? तो कि इससे ना मुझे और मोटिवेशन मिलेगा। आज मैं यहाँ तक आई हूँ Triund तक, कल मैं मून पीक तक चले जाऊँ, क्या पता, बस आपके मोटिवेशन और आपके प्यार की वजह से ही होगा वो। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। I am loving the vibe over here. इतना ठंडा है, आपको मेरे मुंह से धुआं निकलता हुआ दिख रहा होगा as I am talking, but it's totally worth it, totally worth it. Just make sure कि आप जब भी यहाँ आएँ तो आप प्रॉपर गियर लेके आएँ, क्योंकि यहाँ बारिश कभी भी हो सकती है, मौसम बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल रहता है यहाँ का वो, और यहाँ हर कभी बारिश हो जाती है। तो जस्ट मेक श्योर कि आप प्रिपेयर्ड आएँ एंड आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो उसकी वजह से, जैसे हमारी शूज़ और पैंट गीली हो गई, तो जस्ट मेक श्योर कि आप रेन कोट कैरी कर रहे हैं, आप अम्ब्रेला कैरी कर रहे हैं if you can, and pack a pair of clothes with you so that अगर रास्ते में कुछ आपके कपड़े गीले हो जाएं तो आप यहाँ पे आके चेंज भी कर सकते हो। यहाँ चेंजिंग के लिए छोटा सा एरिया बना है, वहाँ पे आप खड़े होके किसी अपने फ्रेंड से हेल्प लेके चेंज भी कर सकते हो। गाइस, राजमा चावल बहुत ही गर्म है, लेकिन टेम्परेचर इतना ज़्यादा कम है कि ये फट से ठंडे हो रहे हैं।
अमृत लग रहा है इस टाइम सीरियसली। इतनी लंबी ट्रैक करके आने के बाद इसका जो मज़ा है ना खाने का, I can not compare this to any other experience. This is phenomenal, like होश उड़ा देने वाला एक्सपीरियंस है ये। Guys, we have started walking downhill now. काफ़ी हमें लग रहा था कि ये बहुत इजी होगा, नीचे तो आराम से उतर जाएंगे, लेकिन ये भी काफ़ी स्ट्रेनस है। काफ़ी डर लग रहा है मुझे तो नीचे उतरने में, क्योंकि मुझे हाइट से डर लगता है। इसलिए देखो ये बाजू में खाई है और यहाँ मैं चल रही हूँ। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है चलना मेरे लिए, बट आप धीरे धीरे एक एक कदम आगे बढ़ते जाओगे तो बहुत आसानी से उतर जाओगे। बस हड़बड़ी मत करना, धीरे धीरे उतरना। आप देख रहे होगे कि यहाँ पे बारिश भी हो रही है। मैं एकदम पहाड़ को पहाड़ से चिपक के चल रही हूँ क्योंकि मेरे लेफ्ट साइड खाई है और मुझे उसे देख देख के डर लग रहा है। Oh God, this is very tough guys. Camera बंद करना पड़ेगा, अब नीचे मिलते हैं।
सो I hope कि मेरी तरह आपका भी ट्रैक बहुत ही एडवेंचरस और मेमोरेबल रहे। दोस्तों अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइए ताकि मुझे और मोटिवेशन मिले आपके साथ ऐसे इन्फॉर्मेटिव व्लॉग्स शेयर करने की। तो दोस्तों मुझे कुछ चैलेंजिंग करना था, इसलिए मैंने ये ट्रैक एक ही दिन में कंप्लीट किया था। लेकिन अगर आप चाहें तो Triund टॉप पे स्टे भी कर सकते हैं, जिसकी डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हैं। तो मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि mcleodganj और धर्मकोट के मोस्ट फेमस प्लेसेस क्या हैं जो एज अ यंगस्टर आपको बहुत पसंद आएंगे। और मैं आपको लेके चलूंगी एक ऐसी सीक्रेट प्लेस पे जिसके बारे में सिर्फ कुछ ही लोगों को पता है। तो क्या होगा ये सीक्रेट प्लेस, जानने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल जाए। I will see you in my next vlog. Hasta la vista.